नमस्कार दोस्तो वारेल प्रिणोस में आपका स्वागत है दोस्तो आज जिस शक्स की हम बात करने जा रहे हैं वो पंजाबी इंडरस्टी के बहुत ही हैंसम एंड़ेशिंग एंकर में से एक है रवनीट सिंग का जनम 17 फरवरी 1992 चंडीगड में हुआ उन्होंने अपने ग्रेजुएशन मास कॉम्मिनिकेशन पंजाब इंवस्टी से किया उनके पिता सरदार अफ़तार सिंग प्रोफेसर हैं और मीडिया से भी काफी जुड़े हुए हैं जिसके कारण रवनीट का Entertainment Industry की तरफ बचपन से ही काफी रुजान था उनको सिंगेंग एंडांसिंग का भी काफी शौंक है और उन्होंने अपने कॉलेज के दिनों में ठेटर में गोर्ड मैडल भी जीता ग्रेजुशन की ट्रेनिंग के लिए उन्होंने कई टीवी और रेडियो चैनल में काम की है जिसमें उन्होंने अपने काफी जोहर दिखा लिए फिर ग्रेजुशन के बाद उनको एक पंजाबी चैनल में से एक शोर होस्ट करने का मौका बिला पर कुछ करन वो रेगुलर नहीं हो पाए पर उनको इस बात की बिल्कुल भी नुराशा नहीं हुई तो फिर उन्होंने थोचा कि अगर मीडिया से जुड़े रहना है तो उन्हें कैमरा के सामने ज्यादा से ज्यादा टाइम रहना होगा अब वो एक मौके की तलाश में थे फिर एक दिन उनको फेस्बुक पे मेसेज आया जिसमें उनको ओडिशन के लिए बुलाया रमीत काफी खुश थे पर एक तरफ वो थोड़ा नर्वस भी थे पर उन्होंने अपने आपको ओडिशन के लिए तियार किया और उसके बाद जो हुआ वो एक हिस्ट्री बन गया उनको MH1 की तरफ से कंटीनी मंडीर एक खुद का शो होस्ट करने के लिए मौका मिल गया जिसमें वो अलग-लग कॉलेजिस में जाकर शो होस्ट करते कॉलेज प्रफेसर और बच्चों से हसी में जाक करते उनके इसी हस्मुक नेचर की वज़े से उन्हें काफी प्यार मिलने लगा सोचल मीडिया में भी उनकी काफी नाम हो गया उनकी फैन फॉल्विंग दिन बाद दिन बढ़ती ही जा रही थी फेस्बुक में उनके इस टाइम दो मिलियन से भी ज़्यादा फॉल्वर्स है उनके इसी अंदाज और कामयाबी के कारण आज उन्हें एक गाना गाने के लिए भी मौका मिलने हम यही चाहेंगे कि रबनीत दिन बदिन ऐसे ही हम सब को हसाता रहे और लोगों के दिलों में राच करता रहे दोस्तों उनकी सफलता के पीछे एक चीछ जो हमें कभी नहीं मुली पहले चाहे आप फेमस हो या ना हो चाहे आप अमीर हो या नहीं हो पर हमेशा सैटिस्वाइड रहना चाहिए यही अंदाज उनका आज उन्हें इतनी बलंदियों में ले आया है अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब करें थैंक्स फॉर वाचिए